आज हम एक्सेसाइज 11.1 कोश्चन नमबर 3 करेंगे इस कोश्चन में इन्होंने हमें कुछ नमबर्स नहीं होएं और ग्रूप देटा टेकिंग 3 एस दे साइज आफ इंटर्वेल इन नमबर्स में हमने 3 का गैप दे के वैसे ही टेबल बनाना है जैसे हमने पिछले कोश्चन में किया सबसे पहले हम क्या लिखेंगे हम लिखेंगे ग्रूप फिर हम लिखेंगे नमबर ओफ मिस्टेक्स क्योंकि इस कोश्चन में हमने बताना ही यही है के number of mistakes कितनी है फिर हम लिखेंगे frequency अब हमने क्या करना है हमने 3 का gap देखे इन numbers में यहाँ पे लिखना है यहाँ पे 1 हमारे पास है तो हम क्या करेंगे 0, 1 और 2 यह हमारे पास 3 words हो गए 3 का gap हमने दे दिया अब हमने इसमे जिरो पाइट के दना है जिरो तो नहीं है 1 देखते हैं 1 टाइम आगै 2 ताइम आगै उसके बाद 3 टाइम आगै तो हम यहाँ पे 1 3 टाइम लिखते हिरे 1 आगै अब यह ट्स टाइम आगै अब यह टू टाइम आ गया दो दुफ़ा हो गया और बस यह टू टाइम ही है वान एंड टू क्योंकि अब यह जिरो से टू तक है तो हमने इसको यही पर बस कर देना है और यह कितने वर्ड्स हैं हमने इनको काउंट करके फ्रेक्वेंसी में लिख देना है वान तू त्री फ फाइब यहां पर हम लिख देंगे अब हमने क्या करना है अब हमने थ्री से करना है थ्री फॉर और यह फाइब दे दिया अब हमने इसमें थ्री फाइंड करना है थ्री वन टाइम आ गया तू टाइम आ गया थ्री को थ्री टाइम लिख देंगे ठीक्तिया फॉर अब हमने फोर करना है 5 यह बन टाइम आगया 6 उसके बाद यह टू टाइम आगया और यह थी टाइम आगया तो अब हम 4 को थी टाइम लिख देंगे 1 2 & 3 तो अब हमारे पास यह कितने नंबर्स हैं काउंट करके फ्रुकंसिट में लिख देंगे 1 2 3 4 5 6 6 हैं तो हार पास 6 इसकी frequency आगए अब हमने क्या करना है 6, 7 और 8 इतरी का gap आगया अब हमने उपर numbers में से क्या find करना है 6 find करना है तो इन में 1 time 6 आगया फिर बस इसमें 1 time ही 6 है अब हमने 7 find करना है 1 time 7 आगया और 2 time आगया 3 time आगया और ये 4 time आगया 4 times अब हम 7 लिख दिएंगा 1, 2 3 and 4 लिख दिया अब हमने क्या करना है 8 find करना है इसमें 8 गूरना है अब हमने तो 1 time 8 आगया तो अब यहां पर हमर पास 8 एक ही time है तो हम इसे एक बार लिखेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये total 6 numbers दोगे तो इसकी frequency भी 6 आजएगी अब हमने क्या करना है 9, 2, 9, 10, 11 अब हमने इसमें 9 find करना है ये एक time 9 आगया फिर ये 2 time आगया ये total 2 times हैं तो हम इसे 2 times लिखेंगे अब हमने क्या करना है 10 लिखना है 10 one time इसमें 10 one time है 11 one time आगया 11 one time आगया और 11 बस one time है इसमे तो यहाँ पर 11 one time आजएगा 1, 2, 3, 4 इसकी frequency 4 हो जाएगी अच्छा इसमें 3 हमने 3 time count किया है यहाँ पर एक और भी 3 है तो ये यहाँ पर आजएगा तो ये 4 times 3 हो गया तो इसकी frequency 6 हटके 7 हो जाएगी अब हमने क्या करना है क्या लिखना है हमने 12, 2, 12, 13 and 14 14 आगया 14 one time 12 one time आगया 12 two time आगया और 12 three time आगया 12 को अब हम three time लिखे देंगा one two three आगया अब हमने क्या करना है 13 धुनना है one time 13 आगया और 13 only one time है उसके बाद हमने 14 धूनना है यह one time 14 आगया और बस one time है अच्छे यहां पर एक और भी mistake होई है five यहां पर हमने five को count नहीं किया तो five हम ढूंड लेते हैं यह one time five हो गया यह two time five हो गया तो इसमें five two times है तो हम two times लिख देंगे यहां पर nine आजाते हैं भी हमारे पस को लिख देंगे और यह eleven one time और है तो यहां पर एक और 11 आजाएगा और यह four के बजाए five हो जाएगा इसको अब हम count कर लेंगे one two three four five five है total तो यहां पर हमारे पास five आजाएगा तो यह total जो हमारे पास frequency है इसको हम count कर लेंगे five है nine है six है five है और five है frequency को हमने count कर लेना है five five ten five fifteen sixteen seventeen eighteen eighteen nineteen twenty twenty one twenty two twenty three twenty four twenty five twenty six twenty seven और यह twenty eight twenty nine और यह thirty तो टोटल हमारे पास frequency कितने आ गई thirty झालती